Guys, today आज मतलब today we are going to discuss about how to take admission in D.El.Ed, ठीक है। सो आज हम इसी के बारे में पूरी चर्चा करने वाले हैं कि हम D. El. Ed जो दिल्ली की डाइट्स होती है इनमें कैसे एडमिशन ले। सो, अगर आपके कोई रिलेटिव है या कोई आपके जानकार है आप और ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और वो D. El. Ed में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, बेसिकली वो अगर टीचर बनना चाह रहे हैं तो उनके लिए D. El. Ed एक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल मतलब एक कोर्स हो सकता है। तो आप उन्हें ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। हम शुरू करते हैं कि अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो इसके लिए आपको फ़ीस कितनी देनी पड़ेगी। बहुत ही सिंपल और बहुत ही you know सही फ़ीस है एकदम। उसके लिए आपको देना पड़ेगा टू फिफ्टी रुपये, है ना, मतलब ढाई सौ रुपये उसका आपको देने पड़ेंगे। और उसका जो सारा प्रोसेस होगा वो ऑनलाइन होगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझाता चलूँगा। सो देखते हैं कि जो डाइट में एडमिशन होता है कैसे होता है। बेसिकली जो डाइट होती है वो किससे एफिलेटेड होती है, State Council of Educational Research and Training, ठीक है, एस सी आर टी जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है S C A R T, है ना। जो एस सी आर टी होती है बेसिकली उसकी फुल मतलब शॉर्ट फॉर्म होती है, फुल फॉर्म होती है State Council of Educational Research and Training. Basically उसमें क्या कि आप एजुकेशनल रिगार्डिंग कोर्स, जो कोर्स हमारा किससे रिलेटेड होगा, एक एजुकेशनल में रिसर्च और उसमें ट्रेनिंग, बेसिकली आप ट्रेनिंग टीचर बनते हो ना उसमें आगे D. El. Ed में, तो इसीलिए इसका नाम है। तो मैं इसमें कुछ ज़्यादा मतलब ऐसा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें सब कुछ इसमें कॉलेज मिल जाएगा। हमें मेन फोकस ऐसे बात करनी है कि हमें एडमिशन कैसे लेना है। आप सबसे पहले इसकी वेबसाइट पे जाएंगे W W dot S C R T Delhi dot admission dot N I C dot in, ठीक है। आप इस वेबसाइट पर आएंगे, मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो आप इस पर विजिट कीजिएगा। तो अगर उसमें एडमिशन चालू हो चुके हैं मेरे ख्याल से, तो आप वहाँ पर जाइएगा और इस साइड में इस साइट को खोलिएगा और वहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करिएगा। मैं ये भी बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप। इस ये पूरा प्रोस्पेक्टस हम रीड करेंगे। तो उसमें जो इन्होंने कंटेंट लिस्ट जैसे बुक के पहले आते हैं ना कि कौन सा चैप्टर किस पेज नंबर है, बेसिकली उन्हें ये दिए हैं इन्होंने यहाँ पे, ठीक है। हमें ये नहीं देखना, मैं थोरली पूरा जो है जो हमारा प्रोस्पेक्टस है हमें उसको रीड करना है। सो, मैं भी मतलब अभी इसी साल मैंने D. El. Ed complete किया अपना। सो, मुझे जानकारी है कि इसमें कैसे एडमिशन लेते हैं और कैसे इसमें काउंसलिंग करते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके। जो हमारे पास जो नौ हमारे पास गवर्नमेंट डाइट है, बेसिकली जिनको गवर्नमेंट एफिलिएशन मिली है, जिनको सरकारी फंड मिलता है, वो दिल्ली में नौ डाइट है। उनके नाम ये रहे, ये नौ डाइट है, ठीक है। इसमें से दो में, एक में उर्दू है, एक में पंजाबी है, इसमें दो लैंग्वेज है, ठीक है। जिन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ में आपने अगर टेंथ में और ट्वेल्थ में उर्दू पढ़ी है तो आप इसमें उर्दू ले सकते हो। अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ में पंजाबी पढ़ी है तो आप इसमें पंजाबी ले सकते हो, ठीक है। सो ये हमारे नौ डाइट के नाम है, diet Keshavpura, Keshavpuram and DIET Pithampuram, पीतमपुरा और क्या है DIET old Rajendra Nagar and DIET Daryaganj. Basically DIET है district institute of education and training, ठीक है, ये हम इसको शॉर्ट फॉर्म में डाइट कह देते हैं, ठीक है। तो ये हमारी कुछ नो डाइट है, तो आप अगर इसमें आपके मार्क्स थोड़े सही है तो आपको इसमें मार्क्स मतलब एक आपको सीट मिल सकती है। और हमारे पास अगर आप काउंसलिंग करें, ऑफकोर्स अगर आप टीचर बनने जा रहे हो तो आपके मार्क्स अच्छे ही होंगे। तो उसमें क्या होता है कि आप, ये हमारे सेल्फ फाइनेंस इंस्टीट्यूट है, मैं भी एक प्राइवेट कॉलेज से किया हूँ, Bhavan Lilavati Munshi college of education, बहुत ही सही कॉलेज है और बहुत ही सही लोकेशन पे है, जो आपको मतलब एक पूरा ऑलराउंड डेवलपमेंट पे आपके फोकस करता है, वो सारी चीज़ें तुम प्रोवाइड कराता है। बहुत ही मतलब एक जिसे कहते हैं ना कॉलेज, वो सही एकदम नंबर वन कॉलेज है जिसे कहते हैं, ठीक है। और ख़ास बात यह है कि हम वहाँ पे फाउंडेशन बेस्ड थे, हमारा सीनियर भी कोई नहीं था, मतलब एक बहुत अच्छा कॉलेज है। आप अगर उसमें आपका नंबर आ रहा है तो बेसिकली आप उसमें कंफर्म कर दीजिएगा, उसमें सारी फैसिलिटीज़ है वहाँ पे, ठीक है। बहुत मतलब एक हाई रेप्यूटेड कॉलेज है, भारतीय विद्या भवन का नाम सुना होगा, उसी के अंडर में BLMCE भी आता है, ठीक है। सो हम ये हमारे पास कुछ 26 सारे सेल्फ फाइनेंस जो हमारे कॉलेज है, मतलब प्राइवेट जो कॉलेज है वो 26 हैं, ठीक है। 26 कॉलेज में से आपको किसी ना किसी में एडमिशन मिल जाता है। फिर आपको क्या करना होता है, इसमें सीट फ्रीज करनी होती है। अब हम देखते हैं कि आप, आपको एडमिशन कैसे लेना है ये सारे 26 में। और गवर्नमेंट, एक बात और बता देता हूँ, जो गवर्नमेंट डाइट्स है और ये जो सेल्फ फाइनेंस बेसिकली जो प्राइवेट कॉलेज है, इनकी फ़ीस अलग अलग है, ठीक है। और इनमें को एड मतलब जो बेसिकली कुछ तो गर्ल्स के लिए है, कुछ को मतलब गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए, ठीक है। तो हमें इसमें देखना होगा। नेक्स्ट हमारा ये है बेसिकली इनका एक शेड्यूल है कि कैसे कैसे किस किस डेट को क्या क्या होने वाला है। सो, मैं बता देता हूँ आपको, बाईस तारीख, बीस तारीख सातवां महीना 2020, मतलब जुलाई है ना, जुलाई है। 20 तारीख से क्या होने वाला है इसमें, display of prospectus 2020 on admission site, website जो भी है इसकी। 20 तारीख को जो हम प्रोस्पेक्टस रीड कर रहे हैं, 20 तारीख को उन्होंने अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन उनकी 20 तारीख को थी एडमिशन के रिगार्डिंग। सो अब हम देखते हैं 22 तारीख जुलाई 2020 को उन्होंने क्या किया, submission of online filling up application form with choice of DIET institutes along with prescribed application fee through online mode only, debit card, credit card, internet banking. So इन्होंने क्या किया कि आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको ऑनलाइन सबमिट करेंगे, उसमें अपने अपने कॉलेज की आप खुद ही उसमें चूज़ करेंगे कि मुझे कौन सा कॉलेज लेना है, मेरे कौन सी लोकेशन के हिसाब से मेरा कौन सा कॉलेज सही रहेगा और कौन सा मेरे मार्क्स के हिसाब से मेरा कॉलेज सही रहेगा। मैं आपको काउंसलिंग करने का एक सही तरीका बताता हूँ, क्योंकि जो मैंने काउंसलिंग की थी मैंने तरीका वही अपनाया था। सो देखते आगे कि तरीका कैसे होता वो।
आपके मार्क्स के हिसाब से आपको कैसे कैसे सेलेक्ट करना चाहिए, ठीक है। सो इन इन्होंने कहा कि जो तुम अप्लाई करोगे उसमें हमारी जो फ़ी होगी वो ऑनलाइन मोड से पे की जाएगी, वो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग से हो सकता है। और सारी चीज़ें इनकी कहाँ होगी, इनकी official website W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in पे, ठीक है। सो हमारा क्या हो गया, अब हमने 22 तारीख से और 3 तारीख तक का देख लिया अपना हिसाब किताब क्या था। इसमें था कि हमारा एडमिशन प्रोसेस इसमें मतलब एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो जाएंगे। अब क्या है, 4 से 5 तारीख को हमारे जो एप्लीकेशन फॉर्म हमने भरा है, अगर उसमें हमारी कोई ईमेल आईडी, हमारे नाम में स्पेलिंग कोई गलत हो गई तो हम उसको 4 से 5 तारीख में उसको एडिटिंग कर सकते हैं। उसके बाद एड में जो हम एडिट मतलब नाम का बदलाव या कुछ भी उसमें बदलाव करना चाह रहे हैं वो उसमें नहीं हो पाएगा। अब 7 तारीख को क्या होने वाला है, आपको 7 तारीख को एक आपकी रैंक डिस्प्ले कर देंगे कि आपकी जितने बच्चों ने अप्लाई किया है उसमें आप कहाँ एग्जिस्ट करते हो। सपोज आपके मार्क्स बहुत सही है तो आपको मार्क्स जो आपकी रैंक होगी वो बहुत सही मिल जाएगी, आपको कॉलेज बहुत सही मिल जाएगा, ठीक है। उसी हिसाब से आपको डिसाइड कर देंगे कि रैंक आपकी कितनी है और उसके हिसाब से फिर आपकी काउंसलिंग आगे फर्दर प्रोसीड होगी। सो 7 तारीख को हमारा ये हो गया। अब सात, अब 10 तारीख को क्या होगा, first declaration of first merit list of for admission. Basically तुम्हारा 10 तारीख को तुम्हारी जो वेबसाइट है W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in पे आपकी आ जाएगी कि आपका एडमिशन फर्स्ट राउंड आएगा। बेसिकली फर्स्ट राउंड में आपका आएगा कि आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है। बेसिकली इसमें 4 से 5 राउंड होता है, तो आपको ये नहीं कि आपका फर्स्ट राउंड में नहीं आया तो आपको डरने की ज़रूरत है। बेसिकली आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आपका एडमिशन हो ही जाएगा फिफ्थ राउंड तक, ठीक है। तो इसमें है कि आपका ये 7 तारीख को आपकी 7 अगस्त को आपकी पहली एक लिस्ट निकाल देंगे, 10 अगस्त को, सॉरी 10 अगस्त को आपकी पहली लिस्ट निकाल देंगे कि किस किस को एडमिशन मिला है, किस किस को नहीं मिला है। उसमें भी आपकी मर्जी है, अगर आपको एडमिशन हुआ है तो आपको एडमिशन रखना है तो आपको वहाँ पे फ्रीज कर देना होगा, अगर नहीं रखना है तो आप उसको ऐसे ही छोड़िए एज इट इज़, वो आगे फर्दर सेकंड राउंड में आपको कोई और कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको वो कॉलेज पसंद नहीं है तो आप सेकंड राउंड के लिए वेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बारह तारीख, बारह अगस्त 2020 से 17 अगस्त 2020 तक क्या होने वाला है। Reporting of candidate of first merit list for admission at allotted DIETs institute along with original document as well as submission of 2 sets of all document along with the slip, a part of admission fee for the verification of provisional admission reporting. अब क्या होगा कि तुम्हारा स-, अगर फर्स्ट राउंड में आपका एडमिशन हो जाता है, आपने सीट को फ्रीज कर लिया, उसके बाद तुम्हें 12 से 17 तारीख तक क्या करना होगा, तुम्हें करना होगा कि जो आपका एक सारे डॉक्यूमेंट्स इसमें रिक्वायर्ड होंगे, मैं डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे चाहिएंगे। तो आपको क्या करना होगा, उसमें आपको सारे डॉक्यूमेंट्स के 2 सेट बनाने होंगे। सपोज आपकी मार्कशीट है, टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपको दो दो फोटोकॉपी करानी है, उनको अलग अलग आपको स्टेपल करके वहाँ पे ले जाना है। उसके साथ ही आपको फ्रीज का एक कंफर्मेशन पेज निकलेगा, वो कंफर्मेशन पेज आपको ले लेना है। और जो आपको एडमिशन फ़ीस ले, मतलब बेसिकली तुम्हें फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लेके जानी है, एग्जामिनेशन फ़ीस लेके जानी है, ठीक है। और अगर वहाँ पे कुछ बुक वुक्स का प्रोविज़न होगा तो आपको बुक्स के भी फीस लेके जानी होगी वहाँ पे, ठीक है। और आपका वहाँ पे एडमिशन कर लिया जाएगा और फिर उसके बाद में तुम्हारा सेशन अनाउंस कर दिया जाएगा कि आज से तुम मतलब कब से तुम तुम्हें कॉलेज आना है। मोस्ट प्रोबेबली कब होगा कि जब सारे मतलब चार या पाँच जितने भी राउंड होते हैं वो सारे कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद आपका जो सेशन स्टार्ट हो वो तभी होगा, क्योंकि सब बच्चे का एक हो जाएगा कि किसका किस कॉलेज में एडमिशन हुआ है। अब वो वहाँ सब जाना अपने कॉलेज में आना शुरू करेंगे। नेक्स्ट क्या है हमारा, 19 अगस्त से 20 अगस्त को क्या होने वाला है, declaration and reporting of candidates of second round merit list of admission at allotted dates. अब बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने फर्स्ट राउंड की सीट फ्रीज कर दी और आप सेकंड मतलब वहाँ पे फिजिकली रिपोर्ट नहीं हुए तो आपका सेकंड राउंड में कैंसिल हो जाएगा, आप नहीं आओगे। मतलब इसका मतलब है कि आपने सीट फ्रीज की और आपने उसको मतलब वहाँ पे रिजेक्ट कर दिया, आपने ड्रॉप कर दी सीट, तो सेकंड राउंड में आप नहीं आ पाओगे, ठीक है। 22 अगस्त से 25 अगस्त में क्या होने वाला है, इसमें हम देख लेते हैं। Declaration of reporting of third merit list, ये आपको सेकंड निकालने के फिर थर्ड मेरिट लिस्ट निकाल देंगे। उसी के साथ आपको सेम इनका प्रोसेस है कि आपको दो दो सेट लेके जाना है ऑल डॉक्यूमेंट्स के, and admission fees slip and verification of जो आपका वो होता है ना फ्रीजिंग सीट वाला एक वेरिफिकेशन फॉर्म निकलेगा, उसको आपको लेके जाना है साथ में। छब्बीस मतलब 26 अगस्त से 28 अगस्त को होने वाला है physical reporting of candidates at his or finally allotted DIETs institute and deposit original verification document and fee as prescribed in the prospectus. Basically आपको 26 से 28 तारीख में क्या करने वाला है, थर्ड जो आपके मेरिट लिस्ट आएगी उसमें आपको 26 से 28 तारीख में आपको वहाँ पे फिजिकली रिपोर्ट करना है उस कॉलेज में जिसमें आपका नाम आएगा। आपको वहाँ पे सेम आपको दो दो सेट लेके जाने हैं, फ़ी आपको जो आपकी फ़ीस जाएगी उसको लेके जाना है जो आपको प्रोस्पेक्टस में दी होगी, क्योंकि डाइट्स की अलग है और गवर्नमेंट डाइट्स की अलग है, मतलब गवर्नमेंट डाइट्स की अलग है, प्राइवेट डाइट्स की अलग है। तो अगर आपका प्राइवेट में आता है तो मैं बताऊंगा फ़ीस कितनी लेके जानी है, अगर गवर्नमेंट में आता है तभी बताता हूँ कि फ़ीस कितनी लेके जानी है, ठीक है, क्योंकि हम प्रोस्पेक्टस में पढ़ रहे हैं और प्रोस्पेक्टस में इन्होंने देखने के लिए कहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सब मिलेगा, आपको मतलब बेसिकली आपके सिलेबस से लेके और आपको क्या क्या करना है कॉलेज में जाके वो भी इसमें पता चल जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करना है तो मैं इसका भी लिंक दे दूंगा उसकी वेबसाइट से ही, सो बने रहिएगा आप वीडियो में। नेक्स्ट है हमारा छब्बीस से 26 अगस्त से 6 सितंबर तक होने वाला है withdraw of admission through online mode only from the candidate login ID. अगर आप वहाँ से अपना एडमिशन नहीं करना चाह रहे तो आप वहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं, मतलब अपनी अपना एक सीट खाली छोड़ के वहाँ से जा सकते हैं। अगर आपका कहीं और किसी और कॉलेज में आ गया है, मतलब अलग कोर्स में आ गया बेसिकली, तो अपनी सीट को आप वहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। ये कब से कब तक होगा, छब्बीस से 26 अगस्त से 6 सितंबर तक, ठीक है। नेक्स्ट हमारा 26 अगस्त से जो हमारा क्या होगा, notification regarding admission under management quota.
इसमें क्या होने वाला है, मैनेजमेंट कोटा बेसिकली कॉलेज की कुछ सीट्स होती है, उसमें क्या होता है कि कॉलेज अपनी मतलब अपने बेसिस पे मतलब जो उनकी रिक्वायरमेंट होती है उसी के हिसाब से वो पैसे लेते हैं और आपको सीट दे देते हैं। जो क्या होगा, छब्बीस तारीख को तुम्हें नोटिफिकेशन मिल जाएगा किस कॉलेज में कितनी सीट्स खाली है, और आपको उसमें जाके आपको खुद ही पर्सनली इसमें जाके मतलब आपको मीटिंग करनी होगी कि कितने आपको मतलब क्या क्या आपकी रिक्वायरमेंट है। तो बेसिकली आपको खुद ही जाके वहाँ पे मीटिंग करनी होगी। सो, अब छब्बीस को आपको कमिटमेंट ऑफ सेशन आ जाएगी कि कब से आपका सेशन स्टार्ट होने वाला है। सो, आपको मैंने ए टू जेड बता दिया कि आपको किस डेट में क्या क्या होने वाला है। ये सब आपको जो आपको जानकारी है कहाँ मिलने वाली है, इसकी official website W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in पे, ठीक है। Schedule for online counselling as per availability of vacant seats. अब तुम्हारा अनाउंसमेंट सेशन को हो गया कि आज से तुम्हारा जो सेशन है वो स्टार्ट होगा, अब तुम कॉलेज जाना शुरू कर दो। लेकिन अभी कोरोना पेंडेमिक चल रहा है तो मे भी हो सकता है कि आपका जो अनाउंस जो सेशन स्टार्ट हो वो सभी के साथ हो, क्योंकि बाद में ही हो, क्योंकि उन्होंने अपना एडमिशन प्रोसेस निकाल दिया है। इसमें कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं है इसलिए इन्होंने निकाल दिया है, ठीक है। अगर एंट्रेंस टेस्ट होता तो अब तक नहीं निकलता। सो मे बी आपको जो आपका सेशन स्टार्ट होने वाला है वो लेट हो। सो हम देख लेते हैं कि अगर कोई सीट खाली बच जाती है उसके बाद भी तो क्या होता है, ठीक है। उसमें होता है कि आपको अलग से एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा जिसकी फ़ीस होगी एक हज़ार रुपये, जो कि होगी नॉन रिफंडेबल। अगर आपको सीट मिल जाती है तब नहीं मिलेगी, अगर आपको सीट नहीं मिलती है तब भी आपको एक हज़ार रुपये फ़ीस नहीं मिलेगी। और ये सब कुछ होने वाला है आपका ऑनलाइन मोड ओनली, ठीक है। मतलब सब कुछ आपका जो फॉर्म भरा जाएगा, आपको एक हज़ार फीस जमा करी जाएगी, तो वो सब कुछ ऑनलाइन पेमेंट होगा आपका, ठीक है। एज जैसे हमने ऊपर बताया कि debit card, credit card and internet banking, ठीक है। सो नेक्स्ट है हमारा बेसिकली इन्होंने वर्चुअली कहा है कि वर्चुअली इसमें आपको करना होगा। वर्चुअली बेसिकली तुम ऑनलाइन ही कर रहे हो सारी चीज़ें। सो आठ तारीख आठ सितंबर को आठ सितंबर दो हज़ार बीस को क्या होने वाला है, मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। ये है हमारा आठ सितंबर, ये हमारा आठ सितंबर को क्या होने वाला है, display of list of participation candidates of only online counselling. जो खाली सीट्स बची थी उसमें अब क्या होगा, क्यों मतलब बंदे तो आएंगे ही ना, तो उसमें क्या होने वाला है कि आपको डिस्प्ले कर दिया जाएगी सीट्स, किस किस को सीट मिली है, किस किस को नहीं मिली है, ये सब इनकी information only on W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in पे मिलने वाली है, ठीक है। सो इस लाइ इस जो वेबसाइट है उसको बार बार विजिट करें, क्योंकि इसमें आने वाले दो महीने में आपके लिए नोटिफिकेशंस आती रहेंगी जो आपके काम की है, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारा क्या है, ये हमारा दस सितंबर से ग्यारह सितंबर को होने वाला है। First list declaration and reporting candidate who have participated in online online counselling at allotted DIETs institute for the verification of submission of two sets. Basically जिनको आपको एडमिशन मिल गया है, जो आपका लास्ट राउंड एक हज़ार रुपये वाला राउंड हुआ है, अगर आपको उसमें एडमिशन मिल गया है तो आपको दस सितंबर से ग्यारह सितंबर को आपको अपने जो आपका कॉलेज है उसमें आपको दो दो सेट्स लेके आपको उसमें जाना होगा, ठीक है। बेसिकली आपको वेरीफाई कराने होंगे अपने डॉक्यूमेंट्स। सो 15 सितंबर से 16 सितंबर को क्या आने वाला, सेकंड लिस्ट आएगी उसी की। अगर कोई सीट तब भी खाली बच जाती है, फर्दर थर्ड लिस्ट भी आएगी अगर कोई सीट खाली बच जाती है, ठीक है। अब 21 सितंबर 2020 को declaration notification of list regarding admission of online counselling if any seats vacant. Basically इन्हें अब यार एक टीचर अगर एक सीट खाली हो गई, मतलब एक फ्यूचर में एक टीचर का नुकसान हो रहा है ना, तो NCERT वाले नहीं चाहते कि कोई भी एक सीट खाली रहे, मतलब एक टीचर का नुकसान हो इंडिया को। सो वो एक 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 सीट्स के लिए काउंसलिंग करते हैं। अगर उन्होंने एक बार बोल दिया कि सीट्स क्लोज हो गई, अब ना तो कोई कॉलेज मैनेजमेंट मैनेजमेंट कोटा से लेगा और ना ही मतलब तुम NCERT के थ्रू जा सकोगे, ठीक है। तो इसमें होता है कि आप मतलब टाइम रहते अपनी काउंसलिंग पूरी कर लें और अपना कॉलेज लेके उसमें पढ़ाई शुरू करें, ठीक है। सो नेक्स्ट है हमारा, अब देखो उन्होंने बोल भी दिया है टेंटेटिव जो, जो डेट होगी, मतलब मोस्ट प्रोबेबली टेंटेटिव डेट होगी आपके 21 सितंबर 2020 को आपका एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। उसके बाद ना ही तो आप एडमिशन ले पाओगे मैनेजमेंट कोटा से और ना ही ले पाओगे आप NCERT के through. And the attendance of the teacher trainee will be calculated from the date of commitment of session. Basically इनको जब कमिटमेंट सेशन कर देंगे कि तुम्हारा सेशन इस डेट से स्टार्ट है, तो आपकी अटेंडेंस तभी से मान्य की जाएगी, तभी से काउंट की जाएगी। यानी कि आपने मतलब शुरू आपका अभी यहाँ आपने फर्स्ट राउंड में आपकी सीट्स, आप सीट मिल गया, आपको कॉलेज मिल गया कि आपका अटेंडेंस लगनी चालू हो गई। जब से सब मतलब एक सेशन स्टार्ट हो जाएगा प्रॉपरली कॉलेज में जाना, तब से आपकी हाजिरी लगनी शुरू हो जाएगी। अब इन्होंने कहा कि जो आपका कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चल रहा है, for the safety of application prior physical verification of documents will not be carried out. इन्होंने कहा कि जो हमारा जो कोरोना पेंडेमिक चल रहा है इसने सब कुछ तहस नहस करके रखे हैं। सो इसी के चलते हम जो हमारा ये एक होता है ना कि फिजिकल वेरिफिकेशन जो तुम कराने जाओगे डॉक्यूमेंट्स का, ये अभी पॉसिबल नहीं है। तो ये कह रहे कि अपना जो आपके डॉक्यूमेंट्स है वो आप वेबसाइट पे ही ऑनलाइन अपलोड कर दे और उनको संभाल के रखे कि आपको जब कॉलेज में आएंगे तो वो आपको वेरिफिकेशन कर लेंगे। दो दो सेट आपको देने होंगे और कुछ टाइम के लिए आपको वहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपको सबमिट करने होंगे, वो कुछ दिनों बाद आपके मिल जाते हैं, लेकिन कुछ दिनों के लिए आपके वहाँ पे सबमिट करने होंगे। <clears throat> सो, उसके बाद क्या है कि seats will be provisionally allocated based on the rank of the participant in the prospective category and the sub category. Basically जो हमें रैंक दी जाएगी वो आपकी कैटेगरी एंड सब कैटेगरी और मार्क्स को ध्यान में रखते हुए दी जाएगी। If any discrepancy in the documents paper is notice during the verification, अगर आपने कुछ you know गड़बड़ इसमें कर दिया या अपनी चालबाजी स्मार्टनेस दिखा दी, आपके मार्क्स आए 80%, आपने उसमें 82 लिख दिया, तो आपका रजिस्ट्रेशन आपका कॉलेज बिल्कुल ही रिजेक्ट कर देंगे। आपको <clears throat> delhi में तो कम से कम वो उस साल तो एडमिशन देंगे नहीं, ठीक है। तो बेसिकली आपको अपनी सारी चीज़ें बिल्कुल सही सही लिखनी है, आपको एक बार कैलकुलेट करके दोबारा से, ये नहीं कि आप मतलब आपका सपोज आपने आपके eighty five, eighty five point five percent है, आपने उसको मतलब पूरा सिक्सटी लिख दिया, आप उसमें एटी फाइव पॉइंट एट मतलब फाइव ही लिखिए ना, क्योंकि उसमें वो पूरा एक क्रॉस चेक करते हैं वेरिफिकेशन में, पता नहीं किस टीचर का मूड कैसे हो, तो आप उसमें पूरा ही रख के चलिए, ठीक है। आपको कॉलेज तो मिल ही जाएगा ना बेसिकली, तो ये तो नहीं है कि आपका कैंसिल होगा, ठीक है। In case any working day is declared as holiday by the government, the process of admission and counselling should be that day will be held on the next day. अगर ये कह रहे हैं कि अगर काउंसलिंग जो हमारी चल रही है, अगर गवर्नमेंट किसी तरह से उसको हॉलीडे डिक्लेयर कर देती है तो वो जो हमारा प्रोसेस चल रहा था वो नेक्स्ट डे के लिए पोस्टपोन कर दिया जाएगा, लेकिन होगा। सो नेक्स्ट है हमारा the list of addresses of nine government DIETs and twenty six self finance institute affiliated to S C R T Delhi have been provide under heading of list DIETs. Basically इन्होंने बता दिया कि जो हमारे पास नाइन गवर्नमेंट डाइट्स है and twenty six self finance basically private DIETs है, उनकी हमने लिस्ट दे दी है, वो हमने पढ़ ली है, उनको बताने की जरूरत नहीं है। Note in case of availability of vacancies in the third list of document admission in DIET and self finance basically private institute, next wait list in rank wise category and the admission will be declared and uploaded on the website on the notified date to be announced as per schedule. For the updation, for the updated final course, for the updated sorry detail place see admission website regularly W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in. इन्होंने कहा कि अगर थर्ड राउंड के बाद भी कोई सीट बच जाती है तो हम उस पर अपडेट कर देंगे अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे, तुम्हें उस वेबसाइट को रेगुलरली विजिट करते रहना है। So after notification date the closure of admission all admission shall be summarily closed. Basically अगर इन्होंने कह दिया कि अब एडमिशन को जो प्रोसेस है वो क्लोज कर दिया जाए तो सभी कॉलेज को अपना एडमिशन प्रोसेस क्लोज करना होगा और उसके बाद नो एडमिशन अलाउड, ठीक है। तो बेसिकली आपको टाइम रहती है इसमें एडमिशन लेने ले, ले लेना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा candidate are advise to continuously check website. इन्होंने कहा कि जो हमारी वेबसाइट है W W dot S C R T Delhi admission dot N I C dot in को आपको रेगुलरली चेक करते रहना है, क्योंकि जितनी भी आपको अपडेट मिलेगी वो आपको पर्सनली या आपकी मेल आईडी पे नहीं मिलेगी, आपको वो बेसिकली मिलने जा रही है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, क्योंकि डिटेल सबके लिए होगी, किसी एक के लिए नहीं होगी। नेक्स्ट हमारा कि course of study of diploma in elementary education D El Ed है क्या और इसमें कोर्स कौन कौन से है। बेसिकली तुम्हें पता चल जाएगा कि जब तुम पढ़ने जाओगे। अब हम देख लेते हैं इसमें है क्या क्या। Academic calendar of schemes valuation उन्होंने N C T regulation, regulation two thousand fourteen, there shall be at least two hundred working days. Basically तुम्हें तीन सौ साठ, तीन सौ पैंसठ डेज जितने भी होते हैं एक साल में, उनमें से आपको 200 डेज वर्किंग करने हैं। ये नहीं आपकी, आपको वर्किंग का मतलब है कि आपको तीन सौ पैंसठ, तीन सौ छियासठ, तीन सौ साठ डेज में से आपको 200 दिन कॉलेज में फिजिकली प्रेजेंट होना है, ठीक है। अब इसमें अटेंडेंस इतनी मैंडेटरी होती है, अगर आपकी अटेंडेंस पूरी नहीं है तो आपका एडमिट कार्ड भी रोक लिया जाता है। हमारी क्लास में फर्स्ट ईयर में रोक लिया गया था, मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारा B, the institution shall work for a minimum of thirty six hour in a week. अब कॉलेज के लिए ये इन्फॉर्मेशन दी है कि कॉलेज जो है कोई भी, वो कम से कम छत्तीस घंटे एक वीक में, एक वीक में कवर करेगा। इसका मतलब क्या हो कि छः दिन में तुम्हें छत्तीस घंटे पढ़ाना है। ऑफ कोर्स तुम्हें एक दिन में छः घंटे पढ़ाने होंगे, ठीक है। अगर तुम्हारा कॉलेज नौ बजे भी स्टार्ट होता है, साढ़े नौ बजे स्टार्ट होता है, तो क्लास तुम्हारी दस बजे से स्टार्ट होगी। दस से और छः तुम जोड़ लीजिए चार बजे। मेरी छुट्टी होती है जब मैं कॉलेज में साढ़े चार बजे, पाँच बजे जाते थे मेट्रो स्टेशन आते आते एक घंटा लगता था मेट्रो में, छः बज जाते थे। अगर कुछ काम हो गया तो बेसिकली तुम शाम को ही घर पहुँचोगे। अब ये मत सोचना कि तुम D. El. Ed के चलते चलते कुछ साइड बिजनेस अपना कर लोगे, वो भूल जाना, क्योंकि D. El. Ed इतना एक, एक, एक कहते हैं ना कि बहुत ही you know इतना प्रेशर कोर्स है, इतना इसमें इतने फाइल है, तो आपको दो महीने, दो अपने दो साल पूरे देने होंगे टीचर बनने के लिए, ठीक है। तो आप दो साल में आपको D. El. Ed टीचर बना देता है, इतना अच्छा मतलब एक एक्सपीरियंस देता है दो, दो आपको दो महीने के लिए चालीस एटी है ना, आपको अस्सी दिन के लिए टीचर स्कूल में भेजेगा, ठीक है। आपको एज ए टीचर ट्रीट करेगा, आपको बच्चे सर बोलेंगे, आप पढ़ाओगे एज ए टीचर, ठीक है। तो स्कीम इवैल्यूएशन उन्होंने बोला है कि आपको इंटरनल में कितने मार्क्स मिल रहे हैं, एक्सटर्नल कितने मिल रहे हैं। इंटरनल में है कि तुम्हारी फाइल वाइल जज मतलब इवेल्युएट की जाएगी, आपका बेसिकली ओवरऑल डेवलपमेंट तुम्हारा किया जाता है कि तुम क्लास में कैसा बिहेव कर रहे हो, तो उसी के बेस पे तुम्हारे जो इंटरनल मार्क्स दिए जाते हैं, ठीक है। और एक्सटर्नल तुम्हारे पेपर होते हैं ईयर एंड में, ठीक है। तो आपको इंटरनल एक्सटर्नल में पता होना चाहिए कि आपको कैसे अचीव करना है। तो बेसिकली इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा थ्योरीज कवर करनी होगी, और मैथ्स ऐसे नहीं है कि आपको न्यूमेरिकल बेस मिलेगा, आपको थ्योरेटिकली मैथ्स मिल, मैथ्स मिलेगा। आपको पढ़ाना स्कूल में न्यूमेरिकल है, लेकिन आपको वहाँ पे पढ़ाना, आपको पढ़ाई जाएगी कि आप पढ़ाएँ कैसे, आपको मैथ्स नहीं पढ़ाएगी, आपको ये पढ़ाना है, आप पढ़ाएंगे कैसे वो पढ़ाया जाएगा, आपको जो पढ़ाना है वो खुद कवर करो, ठीक है। तो लैंग्वेज आपको इसमें दिया गया कि लैंग्वेज कैसे चूज करें। बेसिकली फर्स्ट ईयर में आपका इंग्लिश कंपलसरी होता है, कंपलसरी आपका इंग्लिश होता है। उसके बाद क्या होता है, हिंदी भी आपका, या तो आप हिंदी ले सकते हो या फिर उर्दू ले सकते हो, पंजाबी ले सकते हो। मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास टेंथ ट्वेल्थ में पंजाबी थी तो आप पंजाबी ले सकते हो। नेक्स्ट हमारा, अगर आप उर्दू थी आपके टेंथ में, उर्दू थी आपके ट्वेल्थ में, तब आप जाके उर्दू ले सकते हो, ठीक है। अगर आप हिंदी टेंथ में थे, हिंदी ट्वेल्थ में थे, आप हिंदी ले सकते हो। सो इंग्लिश तो फर्स्ट ईयर में कंपलसरी हो जाती है, और इन तीनों में से कोई आप एक ले सकते हो फर्स्ट ईयर में। एंड द सेकंड ईयर में क्या होता है, जाके आपको हिंदी और इंग्लिश में कोई एक ही चूज़ करना पड़ता है। जैसे आपने पंजाबी लिया, इंग्लिश ली, आप या तो आप पंजाबी ले लो, इंग्लिश ले लो, जो आपकी फेवरेट है। तो बेसिकली आपको कोई एक ही लैंग्वेज रखनी होगी, ठीक है। अब आपके पास फर्स्ट ईयर में ये सारे कोर्स होंगे, नो डाउट आपको सारे कोर्स पढ़ने पड़ेंगे, सारी बुक्स।
सेकेंड ईयर में कुछ जाके सेलेक्टेड हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो अब जाता है स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम, ठीक है, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छे मार्क्स से लेके जाता है आपको। देखो डेढ़ सौ मार्क्स का है, तो बेसिकली इसमें सारा सारा क्या है, ये हमारा क्या था इंटरनल, और जो हमारे डेढ़ सौ मार्क्स है इंटरनल है। बेसिकली आपके फाइल पे जजमेंट होगी उनकी, और देखा जाए कि आपका इस, मतलब ओवरऑल टीचिंग प्रोसेस कैसा था। तो आपको टीचर जाओगे तो आप अपना वहाँ पे डी दे बेस्ट देने की कोशिश करना, क्योंकि आप जितना भी सीखोगे आपको वहीं पे अप्लाई करने का मौका मिलेगा। सो अपना पूरा एनर्जी, अपनी पूरा फोकस उसी टाइम जो आपके चालीस दिन है उस पर लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा, हम देख लेते हैं। अब इस स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम में आपके डेढ़ सौ मार्क्स है, डेढ़ सौ मार्क्स मतलब पूरे मायने रखते हैं इसमें। तो आपको पूरे फाइलें टाइम पे कंप्लीट करनी है और आपको सिंसियरली बच्चों के सामने जाना है। आपकी फॉर्मल ड्रेस, अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज है, मतलब गवर्नमेंट है, तो आपको ऑफकोर्स आपकी कॉलेज की ड्रेस होगी। मेरे कॉलेज की ड्रेस नहीं थी तो हम अपना एक जो हम कॉलेज के हमारे कपड़े होते थे normally jeans T shirt pant जो भी शर्ट होती थी वही पहन के हम एस सी पी में जाते थे, मतलब स्कूल में पढ़ाने जाते थे। लेकिन अगर स्कूल में कोई स्पेशल ओकेज़न है, स्पेशल ओकेज़न में आपको करना क्या होता है कि आप जो भी एक साड़ी कुर्ता या एक फॉर्मल कपड़ों में जाते हो पहनने, ठीक है, पहन के, तो आप देख लेना वो जैसे भी आपका कॉलेज होगा उसके हिसाब से उनके अलग नॉर्म्स, अलग रूल एंड रेगुलेशन होंगे, वो आपको फॉलो करने होंगे। लेकिन B L M C Bhavan Leelavati Munshi college of education एक मतलब ऐसा कॉलेज है बच्चों को पूरे फ्रीडम देते हैं, उनको पूरा एक्सप्लोर करने का मौका देते हैं। मैं कह रहा हूँ ये गारंटी है, ठीक है। उनको मतलब आप सपोज आप लंच है, आपको बाहर जाने का मैंने बाहर चल जाइए, ठीक है, आपको टाइम पे लेकिन कॉलेज स्कूल में एंट्री, कॉलेज में एंट्री करनी होगी क्लास में, ठीक है। एक मतलब पूरा फ्रीडम देता है, आप एक्सप्लोर करिए अपने वर्ल्ड को, ठीक है। और विजिट भी काफ़ी होती है हमारे कॉलेज में, विजिट कराते हैं, अब ये नहीं पता कि अदर कॉलेज कराते हैं नहीं कराते, लेकिन हमारे कॉलेज में टूर विजिट मतलब वन डे विजिट काफ़ी हो जाती है, हर मतलब पंद्रह दिन में एक तो हो ही जाती थी, ठीक है। और पूरा उसमें मतलब पूरा ग्रुप जाता है, कॉलेज जाता है, मज़ा आता है उसमें, ठीक है। सो नेक्स्ट में हम पढ़ लेते हैं इसमें क्या है। The purpose of school experience program, जो हमारा एस सी पी है बेसिकली स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम, इसका पर्पज़ क्या है कि जो टीचर का एक स्किल है उसको एनहेंस करना, उसको बेसिकली उसको you know जब पॉलिश करते हैं ना, एक जंग जंग लगा रहता है उसमें बेसिकली बनाना, एक टीचर बनाना, जो तुमने सीखे है उनको इम्प्लीमेंट करना वहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा, in the two year teaching education program D.El.Ed, S E P form an integral part which will be completed by a student teacher in three phase and of five, basically इसमें पाँच पाँच and twenty and fifteen days. इसमें आपका टीचर मतलब कॉलेज आपका शेड्यूल बना देंगे कि किस किस को स्कूल में कौन कौन बच्चे जाएंगे और किस किस फेज में उन्होंने क्या क्या काम करना है, वो आपका स्कूल एडमिनिस्ट्रे मतलब कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन बना के देगा आपको प्रॉपरली, ठीक है। और आपको मतलब आपके साथ एक टीचर भी जाएंगे। सो ये सारे जो आपका स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम है उसके सारे ऑब्जेक्टिव अगर हम एक एक को डिस्कस करने बैठ गए तो देखो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी।
सो, देखते हैं इसमें आपका फोर्टी डे आपका वर्किंग होगा उसमें। अगर आप सपोज आप जा रहे हो चालीस दिन चलेगा, उसमें आपकी बीस दिन छुट्टी होगी तो काउंट हो गए आपके बीस दिन। आपको चालीस दिन फिजिकली रिपोर्ट करना है स्कूल में। सो, इसमें अटेंडेंस का बहुत बड़ा खेल है, तो आप एक अटेंडेंस पंचुअलिटी आप उसमें दिखाइएगा, क्योंकि अगर आपने उसमें पूरे अटेंडेंस नहीं की तो आपको बेसिकली वो पूरे मार्क्स नहीं देंगे जितने मिलने चाहिए, या आपके एस को ही कैंसिल कर देंगे, और बिना एस के आपको फर्स्ट ईयर का रिजल्ट ही नहीं आएगा। सो, देखिएगा आप अपना मतलब अपने हिसाब से आपकी जो आपकी अटेंडेंस है उसको पूरा कीजिएगा। नेक्स्ट है एस ई पी ओरिएंटेशन। उसमें क्या होगा आपका, prior to S E P the orientation program of five days shall be conducted by the institute. इन्होंने कहा कि जो हमारा एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम चलता है कॉलेज में ही, कि आपको बेसिकली आप चार पांच लेसन प्लान ले जाओगे एक सब्जेक्ट के बना के, आप उनको अपने पीयर ग्रुप के साथ डिलीवर करोगे, और पीछे आपकी मैम सारी बैठी होगी जो उनको एक तरह से इवेलुएट करेगी कि आपकी कमी कहाँ है, आपके कौन से स्किल में थोड़ी कमी है। बेसिकली पाँच दिन में वो तुम्हें बताएंगे कि तुम्हें चीज़ों को कैसे एक्सप्लेन करना है, वो आपका सब कुछ हो जाएगा। हमें भी नहीं पता था कि हमारे साथ ये होने वाला है, बट टाइम टू टाइम सारी चीज़ें हैंडल होती रही। सो, उसमें क्या होगा कि आपको पाँच दिन का आपका एस ई पी से जाने से पहले आप एल पी ले जाओगे, लेसन प्लान बना के ले जाओगे। बेसिकली लेसन आपको कैसे पढ़ाना है वही लेसन प्लान होता है, उसमें छः स्किल होती है, आपको टीचर समझा देंगे सारी। सो, उसमें आपको ले जानी है बना के, और आपको बेसिकली बोर्ड पे जाके, स्टेज पे जाके आपको पढ़ाना है वो लेक्चर एज ए टीचर। अपने बच्चों, अपने जो आपके क्लास के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ ही आपको इंटरेक्शन करना है, और जो बच्चे हैं सारे वो एज ए मतलब बच्चे की तरह ही ट्रीट करेंगे। सो, उसमें आपको दिया जाएगा कि आपने कितना पढ़ा है, कितना अच्छा पढ़ाया है, और आपको फीडबैक भी दिया जाएगा कि आपको इस स्किल में, इस स्किल में इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, कि आपको बच्चे के साथ ऐसे इंटरेक्ट करना है, क्लास में कैसा मूव रखना है। तो आपको उसमें सारी चीज़ें डिटेल से बताई जाएगी उस फाइव डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम में। सो नेक्स्ट क्या है हमारा, इसमें पर्पज़ क्या है basically. So purpose and the objective S program lesson planning. आप मतलब जो आप नेक्स्ट अगर आप गवर्नमेंट स्कूल बनने जा रहे हो, गवर्नमेंट टीचर बनने जा रहे हो, तो आपको हर लेसन प्लान बनाना पड़ता है आपको बच्चों को पढ़ाने के लिए, आपका वो एक इनहेंस हो जाए। नेक्स्ट हमारा effective handling and the use of teaching learning material, जो आप टीचिंग लर्निंग, टीचिंग लर्निंग मटेरियल है उसके बारे में जान जाए और उसका इफेक्टिव यूज़ और इफेक्टिव हैंडलिंग कि आप बच्चों को कैसे, मतलब अगर आप कुछ टी एल एम दिखाने जा रहे हो तो आप सब आप, आप हमने हमें क्या बताया गया कि हमें सबसे पहले हम ले गए छोटे छोटे फ्लैश कार्ड बना के जो हमें दिख रहे हैं, हम जाके उनको बच्चों को स्टेज के सामने दिखाने लग गए। तो मैम ने हमें बोला सिंपली कि बच्चे कम से कम इतना साइज से होना चाहिए कि बच्चे जो लेक्स लास्ट डेस्क पे बैठा है उसको भी कम से कम विजिबल हो। तो हमें ये बेसिकली हमें टी एल एम का जो करने का तरीका वो हमें वहाँ पता चला। सो, अगर आप डायरेक्टली स्कूल में पढ़ाने लग जाओगे तो आपको सिखाने वाला कोई नहीं होगा। सो बेसिकली मेन जो आपका ऑब्जेक्टिव है एस ई पी का ये है कि आप वहाँ के जो टी एल एम या आपके टीचिंग स्ट्रेटेजी उनको करना सीख जाएँ। नेक्स्ट है हमारा Peer presentation, administration and analysis of achievement test. आप वहाँ पे आप एक अचीवमेंट टेस्ट लेंगे बच्चों को और आपका, आपका भी उसमें असेसमेंट होगा कि मेरा पढ़ाई हुआ कितना इफेक्टिव है और जो बच्चों को कितना समझ आया। प्रिपरेशन ऑफ स्कूल प्रोफाइल, आप स्कूल प्रोफाइल बनाएंगे कि स्कूल कैसा था, जिस स्कूल में गए हो, क्या क्या फैसिलिटी थी, क्या क्या फैसिलिटी नहीं थी। नेक्स्ट होगा इसमें कंडक्टिंग ऑफ नेबरहुड सर्वे, जो आपका स्कूल का नेबरहुड था बेसिकली उसमें क्या क्या था, क्या क्या, सपोज मेरा जो स्कूल था उसमें मैं पहाड़गंज था, उसमें मतलब बे-, बेसिकली एक गवर्नमेंट मतलब साइड में स्कूल था, एक डिस्पेंसरी थी, बस स्टैंड था, मेट्रो स्टेशन था। तो बेसिकली हमने इसी नेबरहुड का सर्वे किया था, हमने सारी चीज़ें लिखी थी और उसमें मार्केट का भी हमने थोड़ा बहुत डिस्कस किया था। सो, आपको बेसिकली नेबरहुड का ये सर्वे करना होता है कि आप करने जा रहे हो तो कुछ करने जा रहे हो तो उसमें आपने क्या क्या देखा वहाँ और क्या क्या रेलिवेंट था स्कूल के हिसाब से वहाँ पे। नेक्स्ट क्या होगा हमारा, राइटिंग है रिफ्लेक्टिव डायरी। रिफ्लेक्टिव डायरी आप स्कूल में गए, आप सामने आके लिखोगे मैंने आज क्या क्या किया, मेरे स्कूल में क्या क्या हुआ। तो इसमें होने वाला क्या है कि आप उसमें अवेयर रहेंगे कि आज मैंने क्या किया, मुझे कल क्या इम्प्रूवमेंट करनी है। सो, आपको डेली बेसिस पे डायरी लिखनी होगी, शायद फिफ्टीन डेज की लिखनी होती है। नेक्स्ट हमारा राइटिंग ऑफ रिफ्लेक्टिव डायरी हमने कर लिया। Integration of work education art, basically इस पर आपको कुछ एल पीज इंटीग्रेट करके बनाने होंगे। नेक्स्ट है learning about school record. School record के बारे में आपको लिखना होगा कि कितना टीचर स्टाफ है, क्या क्या फैसिलिटीज़ है, है ना, वो सारी चीज़ आपको करनी होगी उसमें। अब नेक्स्ट क्या आ रहा है हमारा, action research, planning and excursion, exclusion basically. तो उसमें क्या होगा कि आपको क्या करना है इसमें, जो आपका एक्शन रिसर्च होगा, आप किसी एक मुद्दा ढूंढोगे आपके स्कूल में, या तो आप अपनी क्लीनिंग देख लेंगे या आप मिड डे मील की स्कीम देख लेंगे, मतलब जो भी आपको स्कूल में कमी लग रही है आप उस पर रिसर्च करेंगे, आप स्कूल में वो कमी किस चीज़ है, बेसिकली आपको उस पर पूरा रिसर्च करना है। और आपको एक्शन रिसर्च बनाने के फॉर्मेट्स या पॉइंट्स आपको मैम बताएगी वहाँ पे आपके पर्टिकुलर स्कूल्स में। तो देखते हैं नेक्स्ट क्या है, to familiarize the students with school environment head and teachers. जो हम बेसिकली आप एज ए अभी आप कॉलेज में जाने से पहले आप स्टूडेंट थे, अब जाओगे तो आप स्कूल में इंटरेक्ट हो जाओगे तो आपको एक एटीट्यूड और बिहेवियर पता चलेगा कि गवर्नमेंट टीचर या टीचर्स कैसे एटीट्यूड मतलब कैसा बिहेवियर रहता है उनका, तो कुछ ना कुछ आप में सीखने को ही मिलेगा। तो इसी तरह इसी का एक ऑब्जेक्टिव ये भी होता है। And explanation from students and teachers in school. आपका एक मतलब आपकी मैम आपको वो करे, एक होता है ना कि कहते उसको वो होता है आपका ऑब्जर्वेशन होता है, बेसिकली मैम आपको ऑब्जर्व करने आती है और उसमें आपको रिमार्क्स दे के दे के जाती है किस बच्चे ने कितना अच्छा अचीव किया और कितना अच्छा नहीं किया है। सो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का इन्होंने दिया है five micro teaching cycles each one, मतलब आपको माइक्रो टीचिंग के पाँच साइकिल आपको कंप्लीट करने होंगे। वो सब आपको मतलब ड्यूरिंग जो आपका पाँच ईयर का प्रोग्राम होगा उसमें सब कुछ मैम बता देगी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेकंड फेज ऑफ एस आप बेसिकली आपको टोटल आपकी पूरी मैम जो कॉलेज मैम होगी वो सब कुछ समझाएगी। और इन्होंने बेसिकली जो एस के मार्क्स है आपके, इन्होंने ये भी डिवाइड किए हैं, ठीक है, कि कैसे कैसे आपको डिवाइड मार्क्स दिए जाएंगे। बेसिकली आपको जो आपकी सुपरवाइजर मैम आपके साथ जाएंगी वो आपको पूरा बता देंगी कि आपको क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है। नेक्स्ट हमारा हम इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करते हैं जो हमारे एडमिशन लेने में हेल्पफुल होगी। Rule applicable for the teachers trainee studying in D.El.Ed. Basically जो बच्चे D.El.Ed कर रहे हैं उनके लिए क्या क्या रूल होने चाहिए, क्या क्या उन पर एप्लीकेबल है। Diploma in elementary education that is D.El.Ed course of two year fulfil time regular teachers training course. Since D.El.Ed diploma course is a skill oriented program based on the theory and lot of practical activities such as school experience program in different school located all over the Delhi, excursion, full-time workshop that is teacher that is theater in education, development of TLM and etc. Therefore, students while pursuing D.El.Ed diploma can't pursue any other course, be it regular full-time, regular part-time, correspondence and any other. इन्होंने ये भी क्लियरली कर दिया कि जो हमारा कोर्स है डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ये इतना मतलब इतना इतना इसमें आपको काम करना होगा, आपको बेसिकली एक्सकर्जन करनी होगी, स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम होगा, आपको उसमें फाइल बनानी होगी, तो आप उसमें इनको कहने की भी ज़रूरत नहीं कि आप दूसरा कोर्स कर पाएंगे, वो रेगुलर कोर्स है, पार्ट टाइम जॉब हो कोई भी, आप उसमें नहीं कर पाएंगे, तो आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप पाँच छः बजे आप कॉलेज से आओगे तो उसके बाद आपको कॉलेज का भी काम करना होगा, काम बहुत मिलता है। If at any stage it is found that any student is pursuing has another course while D.El.Ed course is or diploma will be cancelled. अगर पता चल जाता है कि आप इसी के साथ साथ कोई कोर्स परस्यू कर रहे हैं तो वो आपका कैंसिल कर दिया जाता है डिप्लोमा। सेकंड है, it is mandatory for for all the students to attain eighty minimum eighty five percent of attendance in theory classes of S C P hundred percent. इन्होंने कहा कि जो हमारा बेसिकली जो हमारे कॉलेज की अटेंडेंस है वो एट्टी फाइव तो होनी चाहिए। उसके बाद क्या है कि हमारा जो एस सी पी जो हमारी होती है उसमें आपको हंड्रेड परसेंट मतलब आपको फोर्टी के फोर्टी डे आपको फिजिकली अपीयर होना, वहाँ कोई आपकी सीरियस प्रॉब्लम है तो अपनी सुपरवाइजर से आप परमिशन ले सकते हैं, आपको छूट में मतलब एक दो दिन की छूट मिल जाती है। वैसे एस सी आर टी ने अलाउड नहीं किया, अलाउड नहीं किया आपको छूट लेने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या हमारा, the requisite attendance criterion to meet out separately in first year as well as second year of diploma. जो आपका अटेंडेंस क्राइटेरिया वो आपको सेम मिलेगा फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, ठीक है। और आपको अलग अलग उसको मतलब एटी फाइव अपने फर्स्ट ईयर में की एन एट्टी फाइव आपको सेकेंड ईयर में ही करनी होगी। Condition of shortage of attendance, up to 5% theory classes may be granted as the principles of of the concerned diet on the basis of medical and other justification ground on the recommendation of admission committee of diet. Basically अगर तुम्हें कोई सीरियस प्रॉब्लम है तो आपको डाइट जो आपकी कॉलेज की प्रिंसिपल मैम होगी उसका आपका मेडिकल सर्टिफिकेट ओरिजिनल बेसिकली आपको अगर जेन्युइन प्रॉब्लम है तो उसको देने होंगे, तो आपको 5% का रिलैक्सेशन मिल सकता है NCERT की तरफ से, वरना नहीं मिलने वाला बिल्कुल भी। Further conditions of shortage of attendance up to 10% in the theory classes may be granted by the director SCERT on the valid recommendation of admission committee to the principals of perspective on the basis of medical and justification ground. Basically अगर जो डायरेक्टर है तुम्हारे कॉलेज के अगर वो कर रहे हैं, अब हम सिंपली आए थे कि जो हमारी हमने सीट अलॉट की, सीट फ्री ली है हमें कॉलेज में मिल गई है, सपोज हमने फ्रीज कर ली, बेसिकली अब तुम्हारा वो हो गया फ्रीज, मतलब तुम उस सीट के लिए अब जाके बैठ सकते हो, मतलब तुम्हारा वो कॉलेज बन गया है। सो, उसके आप बात क्या करोगे आप, ये है first after allocation of seat during first round to third only, candidate is advised to freeze allotted seat if he or she is satisfied with allocation and she is not allowed to participate the further allocation in subsequent seats. अगर वो कोई बंदा किसको सीट मिली है वो अब अपनी सीट को फ्रीज कर लेता है तो वो अब अलाउ नहीं होता कि वो किसी जाके दूसरी दूसरे राउंड में अपना इंटरफेयर के, मतलब उसके दूसरे राउंड में अगर वो फर्स्ट राउंड में अपनी सीट को फ्रीज कर चुका है तो अब सेकंड राउंड में उसका नाम नहीं आएगा क्योंकि उसको पहले ही सीट अलॉट हो चुकी है। नेक्स्ट में क्या है हमारा, after every round the admission if the candidate is satisfied with the seat allotted to him he does not want to participate in the subsequent round of admission. इन्होंने बोला कि अगर तुम एक तुम्हें सीट मिलेगी और तुम उससे सेटिस्फाई हो तो तुम उसको एक ओटीपी के बेस पे अपनी सीट को फ्रीज कर सकते हो, जो कि तुम आगे तुम अपनी सीट को फ्रीज कर चुके हो, मतलब ये तुम्हारी सीट कंफर्म हो चुकी है। जैसे तुम्हारा रिजर्वेशन होता है ना कि तुम्हारी सीट कंफर्म हो चुकी है, अब बिंदास तुम कहीं भी मतलब कुछ भी करो, तुम्हारी काउंसलिंग से लेना देना कुछ नहीं है। सो नेक्स्ट है, if if candidate does not freeze the allotted seat the next higher performance may be allotted to him her in the next round to the eligibility of the seats based on the merits. अब देखो मैं आपको बता देता हूँ आपको सीट्स कैसे भरनी है। सपोज आपके मार्क्स है 70%, अब आपको क्या करना है, इसमें आपको दो तीन चीज़ें देखनी है, कॉलेज देखना है, लोकेशन देखनी है और अपने मार्क्स देखने हैं, ठीक है। अब आपके मार्क्स है 70%, तो आप फर्स्ट राउंड में तो ये नहीं चाहोगे कि आप मुझे मतलब डाइट मिले, मतलब राजेंद्र नगर डाइट या दरियागंज डाइट ये मिल जाए, तो अगर आप 70% पे आपने फर्स्ट चॉइस ये भरी है तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि आप 70% के हो तो आप कॉलेज भी ऐसे चूज करो जो 70% के लायक हो, ठीक है। ये नहीं कि आप मतलब 70% मार्क ले रहे हो या 60% मार्क ले रहे हो, आप डाइट की हर बार डाइट को भरे जा रहे हो, और डाइट को भरे जाओगे तो डाइट कहाँ से आएगी, तुम अपने वही कॉलेज भरो ना जो तुम्हें मतलब शूट करे तो तुम्हें आसानी से मिल जाएंगे वो, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा at the end of the third round the candidates are advise to freeze their seat and report physical to DIET and institute. जो भी आपको सीट मिली है उसको फ्रीज करो और अपना सेट्स लेकर डॉक्यूमेंट्स के अपने इंस्टीट्यूट को विजिट करें, ठीक है। वहाँ पे अपना वेरिफिकेशन कराए और अपनी फ़ीस सबमिट करें। थर्ड है हम, फोर्थ है बेसिकली ये आपको फीस का इसमें दिया। अब हम देते थे fee refund policy, fee refund provisions जो भी हमारे इसमें नॉन रिफंडेबल आपके ढाई सौ रुपये हो गए जो आपकी एप्लीकेशन फ़ी है, ठीक है। जो आपकी एप्लीकेशन फ़ी है वो नॉन रिफंड में आपकी जो ढाई सौ रुपये वो नॉन रिफंडेबल होगा। जो आप शुरू में अपने एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई करोगे ना, ढाई सौ रुपये आपसे वो सब मतलब डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या ऑनलाइन नेट जो नेट बैंकिंग होती है उससे आपको ढाई सौ रुपये लेंगे जो कि नॉन रिफंडेबल होंगे। And hundred rupee non refundable editing fee होगी आपकी। एंड थाउजेंड अगर आप स्पॉट राउंड में एंट्री कर रहे हो, बेसिकली तीन राउंड के बाद स्पॉट राउंड होगा, जो खाली सीट्स होगी उनके लिए आपको एक हज़ार रुपये का रजिस्ट्रेशन कराना होगा, वो भी नॉन रिफंडेबल होंगे। आठ सौ रुपये आपकी non refundable fee, part fee and but adjustable. आपको नॉन रिफंड मतलब नॉन रिफंडेबल होगी बट आपकी अगले किसी मतलब अगली आपको इसमें नॉन रिफंडेबल हो जाएगा। जो आप इसमें आठ सौ रुपये अठारह सौ रुपये जमा कर रहे हो, आपका नॉन रिफंडेबल है, आपका मतलब आपको आपके अकाउंट में नहीं दिया जाएगा वापस, आपकी अगले जो सेमेस्टर की फीस में एड ऑन कर दिया जाएगा, एडजस्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये है हमारा बेसिकली उसके लिए होता है कि आप अपना एडमिशन विड्रॉल ना कर ले, मतलब आपको सीट फ्रीज कर लिया और आप छोड़ के भाग गए तो वो सीट खाली रह जाएगी। बेसिकली एक सिक्योरिटी पर्पज से आपका लिया जाता है, वो आगे आपका एडजस्ट कर लिया जाता है सेकंड सेमेस्टर की फी में। After withdrawal of admission the candidate will not be considered in the subsequent round of the online admission. अगर आपने अपनी सीट को विड्रॉ कर लिया, मतलब आपने एडमिशन से ही क्विट कर दिया, तो आपको नेक्स्ट राउंड में वो काउंट ही नहीं करेंगे क्योंकि आपने वहाँ से नाम ही कटा लिया अपना, ठीक है। थर्ड है all the candidates who have not verified the documents withdrawal fees and their seat not pay the part fee of eighteen hundred rupee non refundable not reported. मतलब अगर बेसिकली एक you know एक बार एडमिशन करके बेसिकली तुम ढाई सौ रुपये जमा करके अगर आपने विजिट साइट विजिट ही नहीं करी, उसमें जाके चेक इन नहीं किया, तो आपको एक तरह से आपको जो कैंसिल कर देंगे वो सारा। Last round allotment seat through only, मतलब सीट्स थ्रू ओनली। बेसिकली उसमें क्या होता है कि अगर कोई सीट खाली बच जाती है तो उसमें तुम्हारा क्या करते हैं, एक वो करते हैं वो मतलब एक स्पॉट राउंड तो करते हैं, उसमें आपकी बोला इन्होंने एक हज़ार रुपये फीस होती है, तो आपका एक एक हज़ार रुपये लेंगे और जो सीट्स खाली है उसमें आपका एडमिशन कर देंगे। और जो आपकी सीट फ्रीज होती है ना, वो आपको एक मतलब आप वहाँ जाके फ्रीज ऑप्शन पे जाओगे, वो आपको एक ओ टी पी देंगे और आप उस ओ टी पी से अपनी सीट्स को फ्रीज कर सकते हो। तो आपका क्या होगा, ये है online counselling declaration of last List after counselling admission and list eligibility ये इसमें दिया है। हम्म, तो इसमें हम बढ़ते हैं फिजिकल रिपोर्टिंग पे। जब the total number of the one जो हमारी सीट्स डाइट में जितनी भी अवेलेबल है 1040, उनके लिए आपको हर एक कैंडिडेट को उसमें फिजिकली रिपोर्टिंग करनी होती है। हमारे पास कितने 9 गवर्नमेंट डाइट है एंड 26 सेल्फ फाइनेंस इंस्टीट्यूट है, जिनको प्राइवेट कॉलेज भी कहा जाता है, ठीक है। इसमें क्या है आपको जो अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो उसमें यह होता है कि आप टेंथ प्लस टू के लिए क्लियर ऑफ ट्वेंटी वो फिफ्टी परसेंट मार्क्स है। किसी भी एक यूनिवर्सिटी बोर्ड, यूनिवर्सिटी आपकी या किसी भी एक मतलब एक बोर्ड रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड हो, उससे आप ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट मार्क्स से आप उसमें क्वालिफाइड हो और आपके एज लिमिट 24 ईयर से ज़्यादा ना हो तो आपको उसके लिए एडमिशन के लिए कंसिडर किया जाता है, ठीक है। अब जो आपकी रैंक इसमें डिसाइड की जाती है वो देखो, जो आपके टू हंड्रेड रुपये, टू हंड्रेड फिफ्टी आपने जमा किया इसमें, वो उन्होंने बेसिकली इसको डिवाइड कर दिया कई कई जगह, ठीक है। ये रहा, आप इसमें जाके चेक कर लीजिए। उसमें आपको मैं मोटा मोटी बता देता हूँ कि आपका जो होता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है इसमें एडमिशन लेने के लिए। हम्म, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा हमारा इसमें, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मैं इसके स्टेटस पे आ रहा हूँ, एक बार स्टेटस पे आ रहा हूँ। तो इसमें होगा आपका, ये लीजिए, इसमें आपका 1800 है। इन्होंने बोला है कि जो आपके एडजस्टमेंट है बेसिकली फ़ी को उन्होंने बार बार रिपीट पता नहीं क्यों किया है। अब देख लेते हैं हम आपका जो होगा, हाँ इन्होंने डॉक्यूमेंट्स के बारे में अब बात की है कि आपको दो दो सेट ले आने जीरोक्स करा के, ठीक है। एडिटिंग फ़ी के बारे में इन्होंने डिस्कस कर दिया। सो आज का मुझे लग रहा है this is the end of this video. So thanks for watching. अगर आप किसी कोई रिलेटिव आपका D.El.Ed में एडमिशन लेना चाहता है तो आप उसको ये वीडियो शेयर कर दीजिए और वो पूरे देखिए स्टेप बाई स्टेप। अगर आप चाहते हो कि कैसे एडमिशन अप्लाई करते हैं तो उसके लिए भी हम एक एडिटिंग मतलब एक, एक बना देंगे उसके वीडियो पर एक पर्टिकुलरली एडमिशन के लिए कि क्या क्या स्टेप हमें फॉलो करने हैं, कैसे कैसे हमें कैप्चर कोड और वो सब कुछ भरना है, कैसे हमें ईमेल आईडी बनानी, तो आप हमें एक बार कमेंट करके बताइए, हम उस वीडियो को भी काम करेंगे। So thanks for watching, God bless you, okay.